हेलो एवरिवन वेलकम तो चितीज करियर आपके आई बीपिस एब होके फैना विजर लगने के बाद बहुत सारे असपारे ने मुझे कॉल किये उसमें से सक्सेसफुल कंडिडेट्स थे उसके साथ-साथ जो नहीं कर पाई इस बार वो भी थे और उन सब को मैंने पूछा कि अब वह वह क्या लगता है कि आने वाल आटेंट है 2024 वाला उसमें आपको किस बात का ज्यादा डर लगता है तो उनमें से 70% लोग बोल रहे थे कि prelims का हमको ज्यादा डर लगता है क्योंकि बहुती टब हुने लगा है prelims तो उसके बारे में थोड़ा सा गाइट कर लिजे सर ठीक है देखिए प्रिलिम्स मतलब फर्स टेप है आपके एक्जाम का और मैं भी मानता हूँ कि बहुत टब हो रहा है जो मतलब सही से प्रैक्टिस नहीं कर रहे है या फिर जिनको मैट्स, इंगलीश या रिजनिंग में या इनमें से किसी एक में थोड़े वो वीक है तो उनक कर लिए प्लैनिंग करके इसके प्रैक्टिस इन एडवान स्टार्ट करनी होगी अब यह समझना ज़रूरी है कि प्रिलिम्स हार्ड है इसलिए हम इसको आप्शन को तो यह न डाल सकते है इसको करना ही है तो इसको क्या करना पड़ेगा हमको पॉसिबिलिटी ढूननी से टाइप आप पुछे जा रहे है या कि टाइप आप मतलब जो भी पैटन पूछा जा रहा है उसको थोड़ा सा अनालिसिस उसका करना है और उस तरीके के एक्जैंपल्स आपको लगातार सौल करने है देखिए यह प्रिलिम्स का जहां तक सवाल है इसमें प्रैक्टिस मै प्रैक्टिस मैंने भी बहुत सारे प्रिलिम्स दे रखी है मतलब जहां पर यह सब मैस इंगलीश रिजनिंग आता है इनमें आप कितना पढ़ पढ़ चुके हैं आप कितना आपको फॉर्मेलेज याद है या फिर कितनी वोकेबलेरी आपकी अच्छी है ड़संट मैटर 10-20 दख्की तो मैं यह कहता हूं कि एक बार बेजिंग रिवायस कर लिजिए और लग जाए फ्राइक्टिस में जितने वी जहां से पी एक्जाम्पल मिले जहां से भी कोई पी क्वेशन मिले जो भी मिले जो भी सरसे माटेर्ल मिले बस करते रहिए करते रहिए इतना होना च जाहिए कि जैसे आपका final paper आएगा तो आपके लिए एकदम वो smooth होना चाहिए यह सब journey आप जितना practice करेंगे जितनी net practice करेंगे उतनी ही आसानी से आप जो आपका final exam है मतलब जो prelims है वो आसानी से clear कर पाओगे यही एक ही solution है बाकी किसी solution के पीछे मत भागिए effect to study कैसे करना है वो मैं बताऊंगा पर क्या secret है prelims का यह जो practice है यही secret है कितने भी वीडियो देख लीजिए कि इतने भी coaching वालों से पूछ लीजिए कोई फरक नहीं पड़ता है यह एक जो practice का जो मतलब practice को alternate कोई नहीं है प्रैक्टिस तो करना ही पड़ेगा चाहे दो चार टाइप के question आपको मतलब उसके formulas हो या फिर कुछ जो भी है उसका जो basics आपको पता नहीं है चलेगा जो भी आपको पता है जो भी आपने पड़ लिया है उसमें आप एक दब master होने चाहिए इसके लिए practice के सिवा दूसरा कोई option है नहीं तो practice is a key of prelim और ज्यादा से ज्यादा मौक टेस्ट दीजे ज्यादा से ज्यादा prelims related stuff solve करते रहे आसानी से आपका prelims clear हो जाएगा जहां तक आई वी पेस एपो का सवाल है किसी भी banking exam से बहुत ही एकदम simple prelim है मैं as compared to other banking exam की बात कर रहा हूँ यहां में नहीं तो आप सब बोलोगे कि कैसे इतना easy है तो as compared to other bank exam it is very easy तो practice आपको करना है और prelims आपकी आराम से निकल जाएगी यदि आपके कोई और भी doubts है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं उन सारे doubts का मैं मेरे वीडियो उसके द्वारा आपको solutions देता रहूंगा मेरे चैनल को subscribe करिए मेरा जो youtube चैनल है और मेरा telegram group है उसको भी join करिए उसकी जो link है वो मैं description box में दे रहा हूँ thanks for watching this video have a nice day